नमस्कार दोस्तों, good evening to all of you, very good evening to all of you. कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सब बिल्कुल दुरुस्त होंगे, शानदार होंगे, बेहतरीन होंगे। RBI grade B notification आ चुका है और सब लोग अब बिल्कुल, जो बच्चे ऐसे जो कि अभी तक इंतज़ार कर रहे थे कि नोटिफिकेशन के बाद ही हम शुरू करेंगे, तो मेरे ख्याल से अब वो वक्त आ गया है कि अब आपके पास आ, किसी एक्सक्यूज़ के लिए अब आपके पास टाइम नहीं है कि हाँ ये हो जाए तब हम शुरू करें। लास्ट मोमेंट एक तरीके से भाई नोटिफिकेशन आ गया, मतलब बिल्कुल आ, होता है ना, पूरे जोर शोर से अपनी प्रिपरेशन को शुरू करने का वक्त आ गया है। अब हम लोग यहाँ पे, हम लोग तो लगातार चूंकि अभी इतने टाइम से कनेक्ट हैं, लगातार इस विषय पे हम लोग चर्चा कर रहे हैं, अपने क्वांट सेक्शन को कैसे मजबूत किया जाए, इंडिविजुअल अर्थमेटिक को टॉपिक वाइज आपके सामने लेकर के चल रहे हैं और थोड़ा बहुत अभी यहाँ पे हम आ, कुछ टाइम में बदलाव भी करेंगे। अभी हम यहाँ पे पार्टनरशिप की चर्चा करेंगे। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने एजेस पे काम किया था। एक बार कमेंट बॉक्स में जल्दी जल्दी बताएं आप सभी लोग कि एजेस दो लेक्चर में हम लोगों ने किया और कैसा आप लोग कितने क्वेश्चन एजेस के सॉल्व किए, क्वेश्चन आप कैसे सॉल्व कर रहे हैं, क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं कि नहीं, एक बार जल्दी से कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आप सभी लोग। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले आज हम इसी क्रम में पार्टनरशिप की चर्चा करने वाले हैं और मुझे पूरा यकीन है कि आप सब पेन पेपर लेकर के बैठ चुके हैं बिल्कुल शांति से, शिद्दत के साथ। यहाँ पे हम लोग जब टॉपिक वाइज करते हैं तो चूंकि ये एक प्रैक्टिस सेशन नहीं होता, ठीक है, जब जब भी हम टॉपिक वाइज आपके सामने चीजों को लेकर के चल रहे होते हैं तो वो प्रैक्टिस सेशन नहीं होता कि आपके सामने क्वेश्चन आए आप सॉल्व करें। हाँ, कोशिश जरूर करें, लेकिन यह है कि आपको ये सिखाने वाला सेशन है, आप आपका एक लर्निंग सेशन है कहीं ना कहीं। आगे बढ़ने से पहले दो तीन इंपॉर्टेंट बात की दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें और Adda247 की एप्लीकेशन, ये चीज़ आपके फ़ोन में होनी चाहिए क्योंकि एप्लीकेशन पे तमाम आपको चीज़ें, सुविधाएं बहुत सारी मिलती हैं, जैसे कि आपकी आपको फ्री क्विजेस भी प्रोवाइड कराई जाती हैं दोस्तों। ठीक है भाई, चलिए सर, एज is clear, बहुत बढ़िया। तो आइए जी आगे बढ़ते हैं, पार्टनरशिप की यहाँ पे हम लोग चर्चा करेंगे। ठीक है भाई, पार्टनरशिप यहाँ पे चर्चा करेंगे। बेसिक कॉन्सेप्ट में अभी हम आपके सामने एक सेकंड बस थोड़ा सा मुझे वक्त दीजिएगा। ओके ठीक है, चलिए जी ठीक है। तो पार्टनरशिप के कुछ बेसिक कंसेप्ट्स हम लोग पहले सीख लेते हैं। <clears throat> Basically जब भी कभी एक से ज्यादा लोग मिल करके कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं, एक से ज्यादा लोग मिल करके, दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, ये लोग दो या दो से ज्यादा लोग मिलकर के जब बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो एक चीज पे अगर आप थोड़ा सा गौर करें कि वास्तव में उस बिजनेस का जो प्रॉफिट आएगा वो किस रेशियो में बटेगा, यही पूरी एनालिसिस इस पर्टिकुलर टॉपिक के अंतर्गत हम लोग करते हैं। जाहिर सी बात है, जो पैसा ज्यादा लगा रहा होगा, जो बिजनेस की स्टार्टिंग में, भाई कोई भी बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो स्टार्टिंग में कैपिटल अपने कुछ ना कुछ तो कैपिटल लगाएंगे, वो कुछ पैसे लगाएंगे ना वो, तो अब जाहिर सी बात है आपके मन में आता है कि भाई जो बिजनेस की स्टार्टिंग में जो ज्यादा कैपिटल लगा रहा है उसका विटेज ज्यादा होगा प्रॉफिट में, ऐसा हम अमूमन हम मानते हैं। लेकिन एक बात यह बताएं कि मान लीजिए किसी आदमी ने एक हजार रुपए लगाए, किसी आदमी ने पांच सौ रुपए लगाए, दो लोग मिलकर के एक बिजनेस स्टार्ट करते हैं, एक थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट कर रहा है, एक फाइव हंड्रेड का कर रहा है। तो आपके दिमाग में तो यह आता है कि थाउजेंड वाले को प्रॉफिट ज्यादा मिलना चाहिए, कैपिटल उसकी ज्यादा है। लेकिन जरा सोच के देखो कि जो थाउजेंड लगा रहा है वो मात्र बिजनेस में एक महीने तक रहे और छह महीने तक मान लो कि जो पांच सौ रुपए लगा रहा है वो सिर्फ छह महीने, वो पूरा छह महीने तक बिजनेस में रहे, तो अब वजन किसका ज्यादा हुआ? तब आपके दिमाग में आएगा, जाहिर सी बात है हमने एक ही दृष्टिकोण से जब सोचा कि सिर्फ कैपिटल के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचा तो मुझे लगा कि जिसने ज्यादा पैसे लगाया है उसको प्रॉफिट ज्यादा मिलना चाहिए। लेकिन जब टाइम पीरियड की बात आई तो अंदर से इंट्यूशन से आने लगी, नहीं नहीं, जो ज्यादा टाइम तक लगा है बिजनेस में भाई पूरा देख रहा है उसको ज्यादा पैसे मिलने चाहिए। अब इन दोनों का बैलेंस बना करके ही हमारी ये सारी की सारी चीजें होंगी। तो हम कैपिटल को भी इग्नोर नहीं कर सकते, हम टाइम पीरियड को भी इग्नोर नहीं कर सकते। तो मुद्दे वाली बात यह निकल के आई कि यहां पे हम फोकस करते हैं हर एक जो भी जो जो भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, वहां पे जो भी पार्टनर्स हैं जो पैसे लगा रहे हैं, हमें सिर्फ इतना फोकस करना होता है उनके द्वारा लगाई गई कैपिटल क्या है और ड्यूरेशन ऑफ इन्वेस्टमेंट क्या है। ठीक है भाई, दो चीजों पे हम फोकस करेंगे। तो यहीं से पार्टनरशिप का एक कंसेप्ट निकल के आया। सपोज यहाँ एग्जाम्पल के तौर पर हम तीन पार्टनर कह दे रहे हैं कि मान लीजिए तीन लोग एबीसी हैं जो मिल करके एक बिजनेस स्टार्ट करते हैं। हमें पहला काम फोकस करना होता है कि हर एक के द्वारा लगाई गई धनराशि कितनी है, उस बिजनेस में हर एक पार्टनर के द्वारा लगाई गई धनराशि कितनी है। जाहिर सी बात है अलग अलग यहां पे दिख रहा है, जाहिर सी बात है पैसे अलग अलग ही लगा रहे। तो M1, M2, M3 ये हमारे पास तीन अलग अलग कैपिटल हो गई। साथ ही साथ कितने टाइम तक इनका पैसा लगा हुआ है उस पर भी हमें फोकस करना होता है। तो मनी और टाइम का जो प्रोडक्ट रहा यही बनता है इनके कैप, इनके इन्वेस्टमेंट का रेशियो, और जो ये इनके इन्वेस्टमेंट का रेशियो है यही इनके प्रॉफिट शेयर का रेशियो होता है। ठीक है भाई, तो हमें यही फोकस करना है कि कितना पैसा कितने टाइम तक लगा है, यह बात ध्यान रखिएगा, कितना पैसा कितने टाइम तक लगा है इस पे हमें फोकस करना होगा दोस्तों। एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम आपसे कहते हैं कि सपोज एक एग्जाम्पल भी यहां पे लिख लेते हैं हम लोग कि अगर मान लीजिए हमने कहा दो पार्टनर हैं ए और बी, ए ने पैसे लगाए एक हजार रुपए, ए ने एक हजार रुपए लगाए, बी ने पांच सौ रुपए लगाए। ठीक है, ए ने एक हजार रुपए लगाए, बी ने पांच सौ रुपए लगाए। हमने कहा कि मान लीजिए ए का जो टाइम पीरियड है दोस्तों, ए पूरे बारह महीने लगा रहता है, जबकि बी जो है वो अट्ठारह महीने लगा रहता है बिजनेस में। ठीक है, बिजनेस में बी अट्ठारह महीने लगा रहता है और ए जो है वो मेरा बारह महीने लगा रहता है। बताइए प्रॉफिट किस शेयर में डिस्ट्रीब्यूट, प्रॉफिट का जो प्रॉफिट शेयर का जो रेशियो है वो क्या होगा दोस्तों, किस रेशियो में ये लोग पैसे अपने प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे होंगे। एक बार कमेंट बॉक्स में जल्दी से तेजी के साथ सभी लोग आंसर बताएं। यहाँ पे मयूरी जी हैं, <clears throat> ठीक है, राजीव जी हैं, मयूर जी, मयूर, मयूरी जी का कहना है मेंस के लिए बेटा RBI Grade B की जो सेकंड फेज होती है उसमें मैथ्स आती ही नहीं, ठीक है ना। RBI ग्रेड की परीक्षा में पहले फेज वन में ही आपको क्वांट मिलता है। तो एक बार जल्दी से कमेंट बॉक्स में आप सभी बताएं कि हमारे पास जो यहाँ पे दोस्तों सिंपली मैंने लिखा है कि money multiplied by time, money multiplied by time, इतना ही मैंने लिखा है। आप यहाँ पे सिंपली फोकस करेंगे रेशियो पे, 5000 और 1000 ये टर्मिनेट हुआ तो यहाँ पे वैल्यू 2 और 1 आ गई। 6 से कैंसिल करोगे यहाँ पे 2 आएगा दोस्तों, यहाँ पे आ जाएगा 3 के बराबर, यानी कि अब हमारा जो फाइनल रेशियो रहा वो क्या रहा, 4 रेशियो 3 के बराबर। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि जो पूरा का पूरा प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट होगा ए और बी के बीच में वो बेसिकली 4 और 3 के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगा। हमें इन्हीं चीजों पे गौर करना है, कितना पैसा कितने टाइम तक। थोड़ा इसका और बारीकी से अर्थ समझें जो बार बार बोल रहे हैं कितना पैसा कितने टाइम तक। It may be possible आपको पता चले कि ए ने भाई एक हजार रुपए से शुरुआत किया, लेकिन तीन महीने के बाद उसने चार सौ रुपए निकाल लिए। इसका मतलब ये अब ये थाउजेंड रुपीज मात्र तीन महीने रहे, उसके बाद उसने क्या किया, मान लो चार सौ रुपए निकाल लिए, तो अब उसके अकाउंट में सिर्फ छह सौ रुपए बचे, और वो छह सौ कितने टाइम तक लगे हैं। बस इसी पे आपको फोकस करना है, कितना पैसा कितने टाइम, जो बार बार बोल रहे हैं। सवालों से शुरुआत करते हैं। I think अगर ये चीजें क्लियर हो गई हो तो एक बार थम्स अप करिएगा दोस्तों। बाकी अर्थमेटिक के लिए, टॉपिक अर्थमेटिक के लिए बहुत एक अलग अंदाज में हम लोग यूट्यूब पे फ्री सेशंस कर रहे हैं टेन थर्टी पी एम, ठीक है ना। तो आज साढ़े दस बजे आज हम लोग एक ऐसा मेथड सीखेंगे जिससे हम पांच छह टॉपिक के क्वेश्चन एक साथ कर सकते हैं, ठीक है ना। तो टेन थर्टी पी एम पे भी आप लोग को जरूर जुड़ना है। बाकी नाइन पी एम पे मेरी क्लास होती है RBI असिस्टेंट के लिए, वो एक complete mock final punching RBI assistant का भी एडमिट कार्ड आ गया है, ठीक है भाई। तो सवाल आपकी स्क्रीन पर रहा और हम ये उम्मीद करेंगे कि इस सवाल का आंसर आप 40 सेकंड में तो दे ही दें। दो बार हम टाइमर चलाएंगे और उम्मीद करेंगे 40 सेकंड में आप सभी इसका जवाब दें, ठीक है जी। <clears throat> बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। तो हमने अभी अभी ये देखा था, ठीक है, अभी आंसर यहाँ पे थ्री रेशियो वन बताया जा रहा है। दोस्तों हमने अभी अभी एक चीज ये देखी थी कि हमें बेसिकली कैपिटल या कैपिटल के रेशियो किसकी जरूरत होती है, आप खुद बताना जरा एक बार सभी लोग, क्या हमें कैपिटल की जरूरत होती है, यानी क्या हमें मनी की जरूरत होती है, या हमें मनी के रेशियो की जरूरत होती है। जाहिर सी बात है हम लास्ट में हमें क्या करना है, हमें रेशियो ही तो लेना है। जब हमें लास्ट में रेशियो ही लेना है तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग कैपिटल का ही रेशियो लिखना शुरू कर देते हैं। देखो सबसे पहले क्या बोला गया, राहुल की बात की गई और संजय। आपको भी सवाल ऐसे ही पढ़ना है दोस्तों, ठीक है ना, आपको भी क्वेश्चन ऐसे ही पढ़ना है कि सबसे पहले हम देखते हैं कौन कौन से पार्टनर है। तो हमने कहा राहुल और संजय। अब इनके कैपिटल पे फोकस करो, कितने पैसे लगा रहे हैं। राहुल ने शुरुआत की बिजनेस की 45,000 से और उसके बाद संजय आता है 30,000 से।
अब अगर आप यहाँ पे 45,000, 30,000 लिखेंगे, उसके बाद आपको लास्ट में टर्मिनेट ही करना पड़ेगा, रेशियो ही लेना पड़ेगा। तो ये काम हम ऊपर ही क्यों ना कर लें ताकि हमारी कैलकुलेशन थोड़ा छोटी दिखे, है ना। हम ये काम ऊपर ही कर लेते हैं। अगर हम इनका रेशियो लेंगे 15 से टर्मिनेट करो तो 15 गुणे तीन पैंतालीस, पंद्रह गुणे दो तीस, यानी कि थ्री रेशियो टू। राहुल और संजय का जो कैपिटल रहा वो उसका रेशियो क्या है, थ्री और टू। तो ये बात आपको सीखने को मिली कि कभी भी कैपिटल हम लोग नहीं मेंशन करते, कैपिटल का रेशियो, क्योंकि अगर कैपिटल लिखोगे तो अगला स्टेज सेकंड स्टेप में आपको रेशियो ही लिखना है, ठीक है। अब सवाल को ध्यान से पढ़ो। Rahul started the business, Rahul ने बिजनेस शुरुआत किया है और साल भर के बाद प्रॉफिट कैलकुलेट किया गया। साल भर में कितने महीने होते हैं, बारह महीने। राहुल ने स्टार्ट किया, एक साल बाद प्रॉफिट कैलकुलेट किया गया है, यानी राहुल का पैसा पूरे बारह महीने लगा रहा। जबकि सवाल यह कह रहा है कि संजय छह महीने के बाद ज्वाइन करता है, जाहिर सी बात है बारह महीने में अगर वो छह महीने बाद ज्वाइन कर रहा है तो उसका पैसा कितने टाइम तक लगा रहा, इस पे फोकस करिएगा, पैसा कितने टाइम तक इन्वेस्ट रहा, वो क्या रहा दोस्तों, अगर छह महीने के बाद आ रहा है तो यहां पे हम लोग क्या लिखेंगे, छह। इसलिए नहीं कि वो छह महीने बाद आ रहा है, इसलिए कि बारह में छह घटाओगे तो छह बचेगा। सवाल ये कहता कि आफ्टर फोर मंथ्स या फिर four months later Sanjay join, तो अगर यहाँ पे चार महीने के बाद ज्वाइन कर रहा है तो फिर संजय का पैसा आठ महीने तक लगा होता। ठीक है भाई, आइए जी इस जगह पे थोड़ा और फोकस करते हैं हम लोग। अब इस क्वेश्चन को अगर हम लोग देखें बहुत ध्यान से, तो अब अगर हमें फाइनली क्या लेना है, रेशियो लेना है, तो ये पूरी वैल्यू कितनी लिखी है, ट्वेल्व, ट्वेल्व से ट्वेल्व टर्मिनेट होगा, लास्ट में कितना आ जाएगा, थ्री रेशियो वन। तो पार्टनरशिप में हमें करना क्या है उस चीज को समझाने के लिए एक बेसिक एग्जांपल मैंने आपके सामने दिया कि आपका फोकस किस पे होना चाहिए। तो मेरे ख्याल से एक एग्जांपल ये सफिशिएंट रहा आपको ये बताने में कि हमें सवाल की शुरुआत कैसे करनी है, हमें पार्टनरशिप के क्वेश्चन को कैसे डील करना है। शायद ये क्वेश्चन इतना समझाने में काफी रहा। एक बार कमेंट बॉक्स में बताइएगा, बिल्कुल सही बात है ये। ठीक है जी, आगे बढ़े हम लोग, शाबाश, बहुत अच्छे। आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू, और ये आपका टाइम स्टार्ट होता है। हमें कैपिटल के रेशियो की जरूरत होती है, रेशियो ही इसने दिया है, कोई दिक्कत ही नहीं है। RBI असिस्टेंट वाले जितने बच्चे हैं, Vaibhav ji final punching start हो गई है आज से, थंबनेल देख लेना, नौ बजे फाइनल पंच, ठीक है। हाँ जी, बुक्स आप एस क्वांट फॉलो करिए ना, एस क्वांट आइए जी शुरुआत करते हैं आदित्य, मनीष और गौरव, ठीक है। <coughs> आदित्य, मनीष और गौरव, इनके कैपिटल का रेशियो आपके सामने दिया है, कितना है दोस्तों, seven by two, four by three, six by five. ध्यान से देखना, seven by two, four by three और फिर सिक्स अपॉन फाइव ये लिखा हुआ है, seven by two, four by three, six by five. अब जाहिर सी बात है हम रेशियो, चूंकि हम लोग रेशियो टॉपिक कर चुके हैं और उस दौरान हम लोगों ने ये सीखा था कि कभी भी हम रेशियो को ना ऐसा फ्रैक्शन में नहीं लिखते हैं। रेशियो को हम लोग ऐसे फ्रैक्शन में नहीं लिखते, हम लोग किसमें लिखते हैं, हम लोग रेशियो को इंटीजर्स में लिखते हैं। तो जो ये हमारे सामने सेवन बाई टू, फोर बाई ये जो कुछ भी लिखा हुआ है दोस्तों, क्या आप इसको इंटीजर में कन्वर्ट कर सकते हैं? ऑब्वियसली कन्वर्ट कर सकते हैं। हाँ, ये है कि अगर एक फ्रैक्शन को हम इंटीजर में कन्वर्ट करना चाहते हैं then we have to remove the denominator, क्योंकि एक फ्रैक्शन फ्रैक्शन तभी है जब उसके डिनोमिनेटर पे कुछ है, वन के अलावा, है ना, उसके डिनोमिनेटर पे कुछ है। तो अगर हम उसे डिनोमिनेटर को रिमूव कर दें तो हमारे पास जो नंबर्स आएंगे वो इंटीजर होंगे। तो डिनोमिनेटर को गायब करने के लिए हम दो को भी गायब करना चाहते हैं, तीन को भी गायब करना चाहते हैं, पांच को भी गायब करना चाहते हैं। तो दो, तीन और पांच ये जो लिखा हुआ है ना, इसका एलसीएम बताओ कितना होता है। तो दो, तीन, पांच का एलसीएम होता है दोस्तों थर्टी। हम क्या करेंगे, थर्टी से हर एक को मल्टीप्लाई करेंगे। अब जब सेवन बाई टू को थर्टी से मल्टीप्लाई करोगे तो वैल्यू कितने के बराबर आ जाएगी दोस्तों, पंद्रह गुणे सात एक सौ पांच, बोलो हाँ सही है ना। तीस से मल्टीप्लाई करोगे, thirty multiplied by seven by two, तो तीस का आधा पंद्रह, पंद्रह गुणे सात एक सौ पांच। फोर बाई थ्री को जब हम तीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी दोस्तों, चालीस के बराबर आएगी। और सिक्स अपॉन फाइव को जब तीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो वैल्यू कितने के बराबर आएगी, थर्टी सिक्स के बराबर आ जाएगी दोस्तों। सही है सब कुछ, I think all all okay, सब चीजें क्लियर चल रही हैं। चलो, तो सबसे पहला काम कैपिटल के रेशियो की रिक्वायरमेंट थी, सवाल ने रेशियो दे रखा था, बस अंदाज थोड़ा अलग था रेशियो का, फ्रैक्शंस में दे रखा था, मैंने उसको क्या किया, मैंने उसको इंटीजर में कन्वर्ट कर लिया। और अब इसके बाद दोस्तों यहां पे हम लोग देखते हैं नेक्स्ट हमारे सामने अब क्या कहा जा रहा है कि आफ्टर फोर मंथ्स, चार महीने के बाद Aditya increases his share by fifty percent. अब देखो जब पचास परसेंट बढ़ाने की बात हुई तो जाहिर सी बात है इस बात पे फोकस करना, बहुत गौर करना कि ये एक सौ पाँच, चालीस और छत्तीस जो आपने लिया है, जब हम फिफ्टी परसेंट बढ़ाएंगे ना तो हमें वैल्यू फ्रैक्शन में मिल जाएगी। पूजा रानी जी बतिया लो पहले, वो ज्यादा जरूरी है, है ना। अगर हम यहाँ पे फिफ्टी परसेंट बढ़ाएंगे तो वैल्यू हमारी डेसिमल या डेसिमल में आ जाएगी, ये बात बिल्कुल सही है। हम क्या करते हैं, हम इसको दो से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। जब दो से मल्टीप्लाई करोगे तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो सौ दस, ये हो जाएगा अस्सी के बराबर और ये हो जाएगा छत्तीस दूनी बहत्तर के बराबर। क्यों ऐसा किया, आप सबको जवाब मिल गया होगा, हमने इसलिए ऐसा किया ताकि हमारे पास फ्रैक्शन ना आए। अब शुरू करो खेल। तो बोला गया है आफ्टर फोर मंथ। अब हम ये मान के चल रहे हैं ना कि इनके जो पैसे हैं वो दो सौ दस रुपए, अस्सी रुपए, बहत्तर रुपए हैं। अब ठीक है, ऊपर वाला छोड़ दो। अब चार महीने के बाद आदित्य ने चेंज किया, यानी ये जो पैसा 210 है ना, ये चार महीने तक लगा रहा। चार महीने के बाद इसने 50 परसेंट बढ़ा दिया, तो 210 का 50 परसेंट, दो का आधा कितना होगा, 105 होगा। उसने 210 में 105 और जमा कर दिया, तो ये वैल्यू कितनी हो गई, 315 हो गई, है ना भाई। 210 था, उसने 50 परसेंट और जमा कर दिया, तो 50 परसेंट तो 105 होता है, 210 तो ऑलरेडी था, 105 और जमा कर दिया तो 315 हो गया। सवाल यह कह रहा है कि दोस्तों साल भर के बाद प्रॉफिट कैलकुलेट किया गया है। एक बात और गौर करने वाली है कि आदित्य के अलावा मनीष और गौरव ने अपनी कैपिटल में कोई परिवर्तन नहीं किया। मनीष और गौरव भी साथ में ही स्टार्ट किए थे ना, उन्होंने अपनी कैपिटल में कोई परिवर्तन नहीं किया, यानी इनका पैसा पूरे बारह महीने लगा रहेगा, इसका भी पैसा पूरे बारह महीने लगा रहेगा, जबकि आदित्य का पैसा टुकड़ों में लगा हुआ है। कैसे? शुरू के चार महीने तो 210 लगे रहे, लेकिन आखिरी के आठ महीने जो है, आखिरी के आठ महीने इसने चेंज कर दिया था, ठीक है। अब इसको हमें ऐड करना पड़ता है, ठीक है। अब इसको हम थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे, थोड़ा छोटा कर लेते हैं। कैसे भाई, इतना प्लस इतना तो चार से कैंसिल होगा, चार से यहाँ पे कैंसिल हुआ दो आ गया, चार से ये कैंसिल हुआ तीन आ गया, चार से इसको कैंसिल करो तो तीन आ जाएगा। अब इसको हम ऐड कर लेते हैं। देखो 210 प्लस 315 को दो से अगर मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, 670। अब 210, 210 और 670 इनको ऐड करोगे तो कितना होगा, 6 2 8 8 8 0, यानी 880 हो जाएगा। ये वैल्यू 880। इधर कितना आ जाएगा दोस्तों, <clears throat> अस्सी गुणे तीन कितना, 240, ये वैल्यू 240 के बराबर, ठीक। ये मनीष का कैपिटल रहा, मतलब जो इन्वेस्टमेंट का रेशियो आया। फिर यहाँ पे बहत्तर गुणे तीन कितना आता है, 216 के बराबर, तो ये नंबर हमारा 216 के बराबर आ गया। क्या यहाँ पे हम कुछ और रेशियो ले सकते हैं? सवाल ने क्या बोला है, टोटल प्रॉफिट चार सौ बत्तीस डबल जीरो। सवाल ने कहा है कि टोटल प्रॉफिट चार सौ बत्तीस डबल जीरो है। अगर हम इनको सिंप्लीफाई करके रेशियो लें तो कितनी आ जाती है वैल्यू, जरा बताना। अगर हम इसको चार से कैंसिल करते हैं मान लीजिए, तो ये आ जाएगा चार पंचे बीस, चार गुणे चार सोलह। चार से इसको कैंसिल करेंगे तो आएगा साठ, चार से इसको कैंसिल करेंगे तो ये वैल्यू आएगी दो सौ बीस के बराबर, ठीक है। अभी ये और किससे कैंसिल हो सकता है, तीन से तो कैंसिल होगा नहीं, इसका मतलब ये दो से और कैंसिल हो सकता है, बहुत ज्यादा होगा तो, ठीक है। 630 होगा सर, अरे यार माफ करना, पंद्रह दूनी तीस, छह सौ तीस होगा। दो से मल्टीप्लाई टाइप करते टाइम मैंने पता नहीं कैसे छह सौ सत्तर लिख दिया था। हाँ, तो ये दो से मल्टीप्लाई होगा तो 630 होगा, और तीस दस चालीस छः दो आठ, यानी ये 840 आएगा यहाँ पे। ये मैंने गलती कर दी, 840 है ना, ये वैल्यू 840 आएगी दोनों ऐड करने पे, छः दो आठ आठ सौ चालीस। और मैंने चार से कैंसिल किया था तो चार पंचे बीस, चार गुणे चार सोलह, चार छः चौबीस, चार से इसको कैंसिल करेंगे तो दो एक जीरो, दो सौ दस आ जाएगा, ठीक है। अब ये नंबर मेरी किससे कटेगी, छः से भी कट जाएगी या फिर हाँ बारह से, बारह से नहीं कटेगी, छः से, छः से छः से छः से कैंसिल हो जाएगी, है ना। छः से और कैंसिल करेंगे तो कितना आएगा, छः गुणे तीन अट्ठारह, छः पंचे तीस। छः से कैंसिल करोगे तो छः गुणे तीन अट्ठारह, छः पंचे तीस, छः से इसको कैंसिल करोगे दस और छः से इसको कैंसिल करोगे तो नौ, पैंतीस दस और नौ, ठीक है, पैंतीस दस और नौ, ये आया है फाइनल रेशियो। और टोटल प्रॉफिट यहाँ पे जो दे रखा है सवाल ने, जो टोटल प्रॉफिट हमारे हिसाब से हुआ, जरा हमारा रेशियो जो हमारे रेशियो में मतलब आया है, जिस रेशियो में हमें डिस्ट्रीब्यूट करना है, ये टोटल कितना आ रहा है पैंतीस दस और नौ, यानी कि पैंतीस पैंतीस और दस मिलके पैंतालीस, पैंतालीस और नौ मिलके हो जाएगा आपका चौवन। टोटल प्रॉफिट चौवन आया है और इसकी वैल्यू चार सौ बत्तीस डबल जीरो, चार सौ बत्तीस डबल जीरो। तो वन यूनिट की वैल्यू कितने के बराबर आएगी, आठ सौ के बराबर, आठ सौ बत्तीस आठ पंचे चालीस तीन तिरालीस, ठीक है। वन यूनिट की वैल्यू आठ सौ के बराबर। आपको मनीष का then what is will be the Manish share in profit. Manish कौन सा है, ये बीच वाला कितना लिखा है दस, तो दस की वैल्यू कितनी हो जाएगी टेन मल्टीप्लाइड बाई एट हंड्रेड और जवाब आएगा आठ हजार के बराबर। तो कई दफा ऐसा होता है कि सवाल को दोस्तों क्या है कि कैलकुलेटिव बनाने के लिए इस तरीके से थोड़ा सा डिजिट्स इस तरीके से एडजस्ट की जाती है कि मतलब डिजिट्स को इस तरीके से कर दिया जाता है कि थोड़ा सा कभी कभी कैलकुलेटिव हो जाता है। लेकिन अल्टीमेट ध्यान रखिएगा पार्टनरशिप पार्टनरशिप के सवालों में एक और एकमात्र कंसेप्ट होता है कि आपका कंसंट्रेशन, आपका फोकस मनी और टाइम पे कितना बेहतर है, बस इसके अलावा और कुछ नहीं। एक बार थम्स अप करिएगा अगर ये सवाल पूरा क्लियर हो गया हो तो। कुछ छोटी छोटी चीजें यहाँ पे जानने समझने लायक रही आपके, जैसे कि हमने 105, 40 और 36 का रेशियो देखा था कैपिटल का, लेकिन मैंने सवाल की शुरुआत की 210 लेकर के। क्यों किया? ताकि हमारी कैलकुलेशन नॉर्मल बनी रहे, हमारे पास फ्रैक्शंस ना आए, बस ये रीजन था। ठीक है, साढ़े दस वाला सेशन होगा यार, अभी स्टार्ट किए थे फिर छुट्टियां नहीं पड़ गई थी होली की। हाँ आज होगा साढ़े दस बजे वाली क्लास। क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं, थर्ड क्वेश्चन। ठीक है, टाइमर स्टार्ट करो भाई सब लोग। ठीक है, <clears throat> तो हम आपको बता दें <clears throat> जो आज क्लासेस का शेड्यूल है मेरा, एक ये क्लास तो हो गई यूट्यूब पे, बाकी 9 पीएम पे RBI असिस्टेंट के लिए, ठीक है, RBI असिस्टेंट के लिए दोस्तों बिल्कुल एक फाइनल पंच, क्योंकि एडमिट कार्ड आ चुका है, चार दिन खाली आपकी परीक्षा में रह रहे हैं, फाइनल पंच हो गया। टेन थर्टी पे, टेन थर्टी पे दोस्तों अर्थमेटिक स्पेशल, हर एक बैंकिंग के एग्जाम के लिए, ठीक है, अर्थमेटिक स्पेशल। ये आज के दो सेशन है, ठीक है ना। चलो जी, आप सभी लोग अपनी सुविधा अनुसार, ठीक है, ज्वाइन कर सकते हैं सेशन को। क्वेश्चन में यहाँ पे ये कहा जा रहा है मोहित एक बिजनेस स्टार्ट करता है इतने रुपए के साथ, कुछ टाइम के बाद विनीत भी उसको ज्वाइन करता है इतने रुपए के साथ, साल भर के बाद प्रॉफिट कैलकुलेट हुआ टू रेशियो में, after how many months Did Vineet join the business? Okay, सबसे पहले हमें का, हमें सवाल को किस अंदाज में पढ़ते हैं हम लोग, सबको पता है, सिर्फ यही देखते हैं पार्टनर कौन कौन से हैं। तो पार्टनर हमें मिले दो, मोहित और विनीत। लिख दिया मैंने मोहित और विनीत। अपने सॉल्यूशन पे कहां कहां पेन चलानी है उस पर भी गौर करते रहिएगा। मुझे सबसे पहले मैंने पे, मैंने पेपर पे सबसे पहला चीज क्या लिखा, ये एम और वी, बस इसके अलावा कुछ नहीं। अगला क्या लिखने वाले हैं, कैपिटल पे फोकस करो। एक की कैपिटल 3600, दूसरे की कैपिटल 2400। क्या रेशियो बन रहा है इनके कैपिटल का, 12 से अगर कैंसिल कर दिया जाए तो 12 गुणे तीन छत्तीस, बारह दूनी चौबीस, ये रेशियो बन रहा है इनके कैपिटल का। मैंने कैपिटल का रेशियो लिख दिया। अब बारी आती है टाइम पीरियड की। सवाल की लैंग्वेज को ध्यान से पढ़ो तो ये पता चलता है कि मोहित ने बिजनेस स्टार्ट किया था, मोहित ने स्टार्ट किया था, विनीत कुछ टाइम बाद आया। जब मोहित ने स्टार्ट किया था और बोला गया कि साल भर के बाद प्रॉफिट कैलकुलेट किया गया है, मोहित ने ही स्टार्ट किया था, इसका मतलब मोहित का पैसा पूरे बारह महीने लगा रहा, जबकि विनीत का पैसा मुझे नहीं पता कितने टाइम लगा रहा क्योंकि वो कुछ टाइम के बाद आया है। ठीक है, कितने टाइम के बाद आया मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ कुछ टाइम के बाद आया, तो हमने यहाँ पे ये चीज लिख दी। अब अगर दो से कैंसिल करें तो ये वैल्यू कितनी आती है, छह, छह गुणे तीन अट्ठारह, यानी एटीन रेशियो टी। पूरा का पूरा प्रॉफिट मनीष, मोहित और विनीत के बीच में 18 और टी के रेशियो में बंटना चाहिए। सवाल यहां पे यह कह रहा है कि जो प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है वो दो और एक के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। तो मोहित अपॉन विनीत जो लिखने वाले हम लोग क्या लिखेंगे दोस्तों, 18 अपॉन टी, और ये वैल्यू आ गई टू अपॉन वन के बराबर। तो जो टी आएगा टाइम पीरियड वो कितना आ जाएगा, नौ के बराबर। तो इसका मतलब ये हुआ कि विनीत का जो पैसा है ना वो पूरे नौ महीने तक बिजनेस में लगा रहा। विनीत का जो पैसा है वो पूरे नौ महीने तक बिजनेस में लगा रहा। इस टी की वैल्यू है, ऐसा नहीं कि आंख मूंद के नौ आप टिक कर दो, हालांकि नौ ऑप्शन में नहीं है, होता तो बहुत सारे बच्चे नौ ही टिक कर दिए होते। ये कह रहा है कि विनीत का पैसा नौ महीने तक लगा रहा। सवाल ने पूछा है कि विनीत कितने टाइम बाद आया था, ये नहीं पूछा सवाल ने कि कितने टाइम तक विनीत का पैसा लगा, विनीत का विनीत कितने टाइम के बाद आया था ये पूछ रहा है। तो नौ महीने तक अगर पैसा लगा है इसका मतलब वो कितने टाइम के बाद आया था, बारह में नौ घटा दो, तीन महीने के बाद वो आया था। इन तीन क्वेश्चन से आपको कुछ आइडिया लग गया होगा कि पार्टनरशिप के क्वेश्चंस को किस तरह हमें डील करना है। I hope so. अगले सवाल पे क्वेश्चन नंबर फोर, टाइमर स्टार्ट। ठीक है, तो इस सवाल को हाँ दो बार टाइमर चला दे रहे हैं, किया जाए।
तो मयूरी जी आप समझ पा रहे हो ना इस चीज को कि जो टाइम पीरियड है ना उसमें जो टी की वैल्यू आती है वो वैल्यू शो करती है कि कितने टाइम तक पैसा लगा है। अब क्वेश्चन का जो आंसर देना है उस पर भी सवाल एक बार कायदे से आप लोग पढ़ लिया करें, ये पढ़ लिया करें कि वास्तव में सवाल पूछा क्या है, कि कितने टाइम के बाद वो बिजनेस ज्वाइन कर रहा है ये पूछ रहा है, या कितने टाइम तक पैसा लगा रहा है ये पूछ रहा है। ठीक है, पूछा था ना कभी कभी कि ड्यूरेशन ऑफ इन्वेस्टमेंट बताइए, ड्यूरेशन ऑफ इन्वेस्टमेंट, तो वहां पे हमें वही टी की वैल्यू फिल करनी होती है जो हम लोग ऑलरेडी निकाल रखें। इस सवाल में हम सबसे पहले फोकस करेंगे पार्टनर्स कौन कौन है दोस्तों, ए और बी। ए यहाँ पे दिख रहा है मुझे और उसके बाद यहाँ पे बी दिख रहा है, तो ए और बी दो पार्टनर हैं। सबसे पहले यही चीज हम लोग लिखते हैं, लिख दिया मैंने ए और बी। फिर बारी आती है इनके कैपिटल की, तो ए का कैपिटल चौवन हजार, बी का कैपिटल पैंतालीस हजार। अगर हम इसको सिंप्लीफाई करके रेशियो लें, नौ से कैंसिल करोगे, नौ गुणे छः चौवन, नौ गुणे पाँच पैंतालीस, तो इनकी कैपिटल का रेशियो आ गया सिक्स और फाइव का। सवाल यह है कि ए ने बिजनेस स्टार्ट किया है और बी उसको ज्वाइन कर रहा है इतने कुछ टाइम के बाद, यानी ए का पैसा पूरे लगा रहा बारह महीने तक, जबकि बी का पैसा मुझे नहीं पता कितने टाइम लगा रहा। तो जो पूरा प्रॉफिट बटना चाहिए वो किस रेशियो में बटना चाहिए, 72 रेशियो 5T, इस रेशियो में पूरा का पूरा पैसा बटना चाहिए नियम के हिसाब से। ए का शेयर हमें दिख रहा है at the end of year total profit इतना है, जिसमें ए का हिस्सा इतना दिया गया है। तो अगर हम दोस्तों यहाँ पे ए का प्रॉफिट डिवाइड बाई बी का प्रॉफिट लिखें, तो पहले तो हम इसमें देख लेते हैं ए का प्रॉफिट अपॉन बी का प्रॉफिट। ए का प्रॉफिट कितना दिख रहा है 72, डिवाइड बाई बी का प्रॉफिट कितना दिख रहा है दोस्तों 5T। ध्यान से देखना, ए का प्रॉफिट यहाँ पे कितना दिख रहा है आपको 72 और बी का प्रॉफिट 5T। अब जो सवाल ने दिया है उस पर फोकस करो। ए का प्रॉफिट बाईस नौ सौ पचास, ए का प्रॉफिट बाईस नौ सौ पचास। अब बी का प्रॉफिट कैसे पता चलेगा? आपको टोटल प्रॉफिट दिया है और ए का प्रॉफिट दिया है, तो अगर हम टोटल में से ए का प्रॉफिट निकाल दें, टोटल प्रॉफिट पैंतीस सात सौ, और इसमें से अगर हम लोग बाईस नौ सौ पचास घटा दें, बाईस नौ सौ पचास जो कि ए का हिस्सा है, तो मिल जाएगी वैल्यू। तो भाई डबल जीरो यहाँ पे है, चलो सिंप्लीफाई करते हैं। जीरो, दस में पांच घटाओगे तो पांच आ जाएगा, दस में पांच घटा दिया पांच, यहाँ बचेगा छह, सोलह में नौ घटाओगे तो सात आ जाएगा, यहाँ बचेगा आपका थर्टी फोर, चौंतीस में बाईस घटाओगे तो वैल्यू बारह के बराबर। तो ए का प्रॉफिट डिवाइड बाई बी का प्रॉफिट दोस्तों हमने लिख रखा है, दिख रहा है सबको, ए का प्रॉफिट डिवाइड बाई बी का प्रॉफिट। अब अगर सिंप्लीफाई करें तो जीरो जीरो यहाँ पे कैंसिल होगा। अगर हम इसको पांच से कैंसिल करें, यहाँ पांच है ना, पांच से कैंसिल करो तो पांच गुणे दो दस होता है, सत्ताईस का मतलब पांच गुणे पांच पच्चीस और फिर पांच गुणे पांच पच्चीस, ऐसा लिख दोगे आप, ठीक है। दो सौ पचपन आ चुका है। पांच से और अगर कैंसिल कर दें तो यहाँ पे वैल्यू फिफ्टी वन आएगी, पांच से इसको कैंसिल करो, पांच चौक बीस, दो हो गया उनतीस, उनतीस का मतलब पांच गुणे उनतीस का मतलब पांच गुणे पांच पच्चीस, पांच गुणे पांच पच्चीस, और फिर उनतीस में पच्चीस घटाओगे चार पैंतालीस, पांच गुणे नौ पैंतालीस। ये पूरा पूरा आपको नौ बार दिख रहा होगा।
459 डिवाइड बाई 51 की अगर बात करें तो पूरा पूरा ये आपको 9 बार दिख रहा है। बस थोड़ा सा कैलकुलेशन छोटी सी करनी है और कुछ नहीं। ये पूरी वैल्यू 9 आ गई और 9 से इस 72 को कैंसिल करोगे तो 8 आएगा। तो 8 अपॉन टी की वैल्यू 1 हो गई, तो टी की वैल्यू आ गई 8 के बराबर। तो यहां पे ये जो टी की वैल्यू रिप्रेजेंट कर रही है, किसको रिप्रेजेंट कर रही है कि बी का पैसा 8 महीने तक बिजनेस में लगा रहा। अब बी का पैसा अगर 8 महीने तक बिजनेस में लगा है तो बी कितने टाइम के बाद आया है, तो भाई 12 में 8 घटा दो, 4 महीने के बाद उसने बिजनेस को ज्वाइन किया था। सवाल ने भी यही पूछा है, after how many months B has join the business, B कितने टाइम तक बिजनेस को ज्वाइन किया है ये पूछ रहा है, ठीक है। तो आई थिंक इन चार सवालों से आइडिया लग गया आपको कि पार्टनरशिप के सवालों में क्या करना है हम लोग को, है ना। और इसी टाइप के आपको सवाल भी देखने को मिलेंगे। एक सवाल आपके होमवर्क के लिए, और उम्मीद करेंगे इस सवाल का आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन कर दीजिएगा, ठीक है भाई। अब तक का सेशन कैसा लगा एक बार भी आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर दे दें। बस एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये कि नोटिफिकेशन आ चुका है, अब कोई भी लापरवाही मत करिएगा। RBI Grade B की क्लासेस भी हम लोग की स्टार्ट होने वाली हैं। ये बैच हमारा बैंक महापैक प्लस का पार्ट है, जिसमें आपको टेस्ट सीरीज हर एक मतलब स्टार्टिंग से लेकर के इंटरव्यू तक की पूरी प्रिपरेशन ये आपको बैंक महापैक प्लस में मिल जाती है। ज्वाइन करने के लिए आप मेरा रेफरल कोड Y179 प्रयोग कर सकते हैं डिस्काउंट के लिए। कहां से करना है, Adda247.com या Adda247 एप्लीकेशन, ठीक है। चलिए, thank you so much to all of you. मिलते हैं आपसे 9 PM यूट्यूब पे RBI असिस्टेंट के लिए और 10:30 PM आपके अर्थमेटिक स्पेशल। उस क्लासेस को कोई भी बच्चा मिस मत करना, ठीक है जी। चलिए, thank you so much to all of you, bye bye, take care.